सावन के पहले सोमवार में बनाए साबूदाना की बहुत ही टेस्टी और एकदम रबड़ी जैसी मलाई वाली साबूदाना की खीर बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से मैं आपके साथ शेयर करूंगी हर टिप्स एंड ट्रिक्स, जिससे आपके साबूदाने की खीर बिल्कुल ही खिली खिली बनेगी और बिल्कुल भी चिपकेगी और फटेगी नहीं। परफेक्ट तरीके से साबूदाना को किस तरह से भिगोया जाता है और किस तरह से इसको बनाना चाहिए, आज मैं सब टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए साथ मिलके बनाते हैं रबड़ी जैसी मलाईदार साबूदाना की खीर।
हाय एवरीवन, मैं हूं लीना। मेरे चैनल Recipes By Leena में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो सुपर डिलीशियस व्रत जैसी इस खीर को बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 1 कप साबूदाना। ये मैंने मीडियम कप साबूदाने का लिया है। तो यहाँ मैं मीडियम साइज़ वाले साबूदाना का यूज़ कर रही हूँ, जिससे हम खिचड़ी भी बनाते हैं। तो 1 कप साबूदाना लेने के बाद इसे मैं पानी से 2 से 3 बार अच्छे से धो लूँगी। धोने से क्या होगा ना, साबूदाना में जो अपना स्टार्च होता है वो निकल जाएगा। तो इस तरह से हाथों से मलते हुए हमें इसे धोना है। वैसे तो इसका स्टार्च पूरा भी धोते रहें तो नहीं निकलता है, कुछ ना कुछ स्टार्च इसमें रह ही जाता है, पर फिर भी 2 से 3 बार धोने से ना खीर हमारी बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो साबूदाना को मैंने 3 बार अच्छे से पानी से धो लिया है, ये देखिए। तो अभी मैं क्या करूंगी, इसमें आधा कप पानी डालूंगी। 1 कप मैंने साबूदाना लिया है तो आधा कप ही मैंने पानी डालना है, ज़्यादा पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालना। ज़्यादा पानी डालने से क्या होगा ना, साबूदाना हमारा चिपचिपा बनेगा। ज़्यादा मात्रा में पानी डालने से इसमें स्टार्च की मात्रा बढ़ जाती है, तो इसीलिए हमें सिर्फ उतना पानी डालना है कि साबूदाना अच्छे से उसमें डिप हो जाए। तो अब 1.5 घंटे के लिए इसे मैं भिगोने के लिए रख दूंगी और इतना पानी डालने से ना साबूदाना खिला खिला बनेगा। इन the meanwhile मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई हमें मोटे तले की लेनी है। उसमें मैं डालूंगी 1 कप दूध। तो यहाँ ना मैं फुल क्रीम दूध का यूज़ कर रही हूँ, तो आप भी फुल क्रीम दूध लीजिए, उससे ना खीर बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है और बहुत ही मलाईदार बनती है। तो अच्छे से इसे स्टर कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें दूध को उबाल लेना है। साबूदाना को ना हमेशा उबलते हुए दूध में ही डालना चाहिए, बिल्कुल भी ठंडे दूध में नहीं डालना चाहिए। तो दूध को हमें तब तक उबालना है जब तक इसकी क्वांटिटी थोड़ी हाफ ना हो जाए। तो इन the meanwhile मैंने एक छोटा पैन लिया है, उसमें मैं डालूंगी 1 चम्मच देसी घी। और ये मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ। इससे पहले कि हमारी खीर तैयार हो हम कुछ ड्राई फ्रूट्स रेडी करके रख लेंगे। तो यहाँ मैंने लिए हैं कुछ काजू और बादाम और कुछ किशमिश। तो सबसे पहले मैं काजू और बादाम को अच्छे से घी में भून लूँगी। बिल्कुल ही लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें हल्का हल्का सा इसे लाल कर लेना है। किशमिश को अभी हम बाद में डालेंगे क्योंकि किशमिश ना बहुत जल्दी कलर पकड़ लेती है। तो ये देखिए हल्का हल्का सा मेरे बादाम और काजू का कलर चेंज हो गया है। तो चलिए अभी इसमें किशमिश भी ऐड कर देते हैं और गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे। तो किशमिश को ऐड करते वक्त ना गैस की फ्लेम को हमें लो कर देना है क्योंकि किशमिश बहुत जल्दी कलर पकड़ लेती है। तो अच्छे से इसे भी हम भून लेंगे।
तो देखिए ड्राई फ्रूट्स मेरे बढ़िया से रेडी हो गए हैं, हल्का हल्का सा कलर इन पे आ गया, बस इससे ज़्यादा हमें नहीं भुनना है। तो इसे अभी मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो ये देखिए 1.5 घंटा हो गया, साबूदाना मेरा भीग के तैयार है। ये देखिए कितना ही खिला खिला मेरा साबूदाना तैयार हुआ है। ये इसीलिए खिला खिला है क्योंकि इसमें पानी की मात्रा मैंने बहुत ही ध्यान से डाली थी। तो इस तरह से पानी डालने से ना साबूदाना अच्छे से भीग भी जाता है और ये देखिए ये सॉफ्ट भी हो जाता है। ये देखिए मैं आपको फिंगर से दिखा रही हूँ, बढ़िया से ये सॉफ्ट भी हो जाता है। तो ज़्यादा मात्रा में पानी कभी भी नहीं डालना चाहिए। तो अभी हम क्या करेंगे, इसे ऐसे दूध में नहीं डालेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे गर्म पानी। गर्म पानी डालने से क्या होगा ना, साबूदाना में जो बाकी का स्टार्च बचा है वो भी काफ़ी हद तक निकल जाएगा। तो अच्छे से गर्म पानी डालने के बाद हम इसे चम्मच से हिला लेंगे 30 से 40 सेकंड तक। ये देखिए कितनी ही मात्रा में स्टार्च अभी भी रिलीज हो रहा है। इससे क्या होगा, गर्म पानी डालने से ना साबूदाना हल्का हल्का ट्रांसलूसेंट हो जाएगा और पानी के स्टार्च इसके अंदर निकल जाएगा। ये देखिए। तो चलिए अभी पानी को इसमें से रिलीज कर लेते हैं और साबूदाने को छान लेते हैं। तो यहाँ मैं एक दूसरा बाउल ले रही हूँ, इसके ऊपर मैं रखूँगी एक छन्नी और छन्नी को रखने के बाद इसके ऊपर हम साबूदाना पानी डाल देंगे और सारे पानी को मैंने साबूदाने से अच्छे से निकाल लेना और चम्मच से इस तरह से हिला देंगे ताकि जो भी इसमें स्टार्च है वो नीचे बाउल में निकल जाए। तो ये देखिए बिल्कुल ही परफेक्ट मेरा साबूदाना तैयार है खीर में डालने के लिए। इसी तरह से हमें साबूदाने को तैयार करना है खीर में डालने के लिए। ऐसा तैयार करने से ना खीर बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ देखिए दूध को भी मैंने अच्छे से हिला लिया और दूध की क्वांटिटी पहले से थोड़ी कम हो गई है। तो इसी तरह का दूध होना चाहिए जब हम इसमें साबूदाना डालें। अच्छे से उबलते हुए दूध में ही साबूदाना को डालना चाहिए। तो चलिए साबूदाना को इसमें डाल देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो कि डालते ही साबूदाना ना दूध के ऊपर आ गया। यही अगर हमने इसे पानी की क्वांटिटी ठीक ना रखी होती और इसे गर्म पानी में ना धोया होता तो ये नीचे तले पे चिपकने लग जाता और खीर हमारी बिल्कुल भी बढ़िया नहीं बनती और दूध फटने के भी चांसेस रहते हैं। तो इस तरह से साबूदाने को पूरा रेडी करके ही दूध में डालना चाहिए। एक एक दाना देखिए मेरा खिला खिला नजर आ रहा है और बहुत ही परफेक्ट खीर तैयार होने वाली है। ये देखिए साबूदाना का एक एक दाना बहुत ही खिला खिला नजर आ रहा है। तो अब 2 से 3 मिनट तक अच्छे से हम इसे पका लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हम इसे हिलाएंगे। तो इसे चलाते हुए पकाएं तो ज़्यादा अच्छा है। ये देखिए बढ़िया से साइडों से इसकी मलाई को उतारते हुए हम अंदर कर देंगे और इसे हिलाते रहेंगे और 2 से 3 मिनट में हम हिलाएंगे। तो 2 से 3 मिनट के बाद ना मैं इसमें केसर के 2-3 धागे डाल रही हूँ, उससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालिए। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच घी। घी डालने से इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया हो जाता है गाइस, तो आप घी इसमें ज़रूर से डालिएगा। और बढ़िया से इसे मैंने हिला लेना है और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हमें इस खीर को बनाना है। आधे घंटे में ये खीर बनके तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसे बनाने में, बहुत ही जल्दी थिक हो जाती है। तो अब मैं डालूंगी इसमें 2 से 3 बड़े चम्मच चीनी। चीनी आप स्वादानुसार इसमें डालिए। तो चीनी को डालने के बाद इसे हम फिर से हिला लेंगे। चीनी डालने के बाद बहुत ही जल्दी ये थिक होने लग जाएगी।
ये देखिए कितना ही टेक्सचर बढ़िया आ रहा है मेरी साबूदाने की खीर का, एक एक दाना कितना ही बढ़िया खिला खिला नजर आ रहा है इसमें। तो अभी मैं डाल रही हूँ इसमें इलायची पाउडर, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इससे। इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी। तो इसे 3 से 4 मिनट तक ही मिलाएंगे। देखिए कितना ही बढ़िया कलर हो गया मेरी खीर का। इसे हिलाते हुए हमने इन्हें पकाया है तो 3 मिनट में ही कितनी ही बढ़िया से ये गाढ़ी गाढ़ी सी होने लगी है। ये देखिए कितनी ही बढ़िया लग रही है देखने में। ये देखिए कितनी ही बढ़िया टेक्सचर आया और कितना ही बढ़िया साबूदाना इसमें खिला खिला नजर आ रहा है। तो अभी इस स्टेज पे हम अपने ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर देते हैं। तो कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं पहले डालूंगी और बाकी मैं बाद में गार्निश के लिए रखूंगी। तो अच्छे से ड्राई फ्रूट्स को भी इसमें हम मिक्स कर देंगे। बहुत ही सुपर टेस्टी खीर बनके तैयार होती है गाइस। आप व्रत में खाएं या इसे ऐसे भी बनाएं, ये वैसे भी बहुत टेस्टी लगती है। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इस खीर का, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट की बनती है। ये देखिए कितनी ही बढ़िया मेरी खीर बनके रेडी हुई है, एकदम क्रीमी रबड़ी जैसी ये खीर बनी है। तो अभी मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट इसको ऊपर से डाल रही हूँ। तो खीर मेरी बनके रेडी है। बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आया मेरी खीर का, बहुत ही बढ़िया कलर आप देख सकते हैं। तो मेरी खीर तो बनके रेडी है। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। इसे हल्का रूम टेम्परेचर पे आने के बाद हम सर्व करेंगे। रूम टेम्परेचर पे नहीं, थोड़ी थोड़ी सी और थिक हो जाएगी। ये देखिए कितनी ही बढ़िया साबूदाने की मेरी खीर बनके तैयार हुई है। बहुत ही अमेजिंग और देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो बहुत सारी तारीफ़ें बटोरना हो ना तो इस खीर को तो आप ज़रूर से बनाइए। तो मेहमानों को भी ये खुश कर देगी और आपको तो पसंद आएगी ही और घर में सबको ही बहुत पसंद आने वाली है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है, झटपट से बनती है और बहुत ही अमेजिंग टेस्ट भी आता है इसका। बहुत ही परफेक्ट डेजर्ट है। चावल की खीर तो हम खाते ही रहते हैं, बिना व्रत के भी आज इस खीर को बना के ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए कितनी ही बढ़िया रबड़ी जैसा टेक्सचर आया है इसके अंदर और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी है। बच्चों तो क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाली है। बिल्कुल ही आइसक्रीम जैसी ठंडी ठंडी भी आप इसे खा सकते हैं और रूम टेम्परेचर पे भी ये बहुत टेस्टी लगती है।
और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको मेरे आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी में।